Hello students, welcome back to organise knowledge channel. आज की इस वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करेंगे worksheet number 22 for class six. गणित की बच्चों ये वर्कशीट है जो आपके लिए टेंथ दिसंबर 2020 के लिए शेड्यूल की गई है शिक्षा निदेशालय की ओर से। आज की इस वर्कशीट का हमारा टॉपिक है दशमलव शतांश। तो बेटा लास्ट वर्कशीट में हमने दशमलव दशांश के बारे में पढ़ा था, आज की वर्कशीट में हम शतांश के बारे में जानेंगे। संजय और राकेश ने अपने अपने कमरे की लंबाई मापी। संजय का कमरा सात मीटर पच्चीस सेंटीमीटर लंबा और राकेश का कमरा पाँच मीटर पिछहत्तर सेंटीमीटर लंबा था। तो बेटा यहाँ पर देखिए दोनों ने अपने अपने कमरे की लंबाई मापी। अब हमें क्या करना है, क्या आप दशमलव का प्रयोग करते हुए इन लंबाइयों को मीटर में व्यक्त कर सकते हो? तो देखिए यहाँ पर सात तो मीटर में है, लेकिन ये पच्चीस जो है ये सेंटीमीटर में है, तो हमें इस पच्चीस सेंटीमीटर और पिछहत्तर सेंटीमीटर को मीटर में दशमलव के साथ जो है व्यक्त करना है। तो बेटा हम जानते हैं कि 100 सेंटीमीटर किसके बराबर होता है? 100 सेंटीमीटर बराबर है एक मीटर, यानी मीटर में एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं सभी बच्चे जानते हैं, एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं। और ये मीटर, सेंटीमीटर, किलोमीटर ये सब लंबाई के मात्रक होते हैं। कोई भी लंबाई होती है तो हम इनको इन मात्रकों की सहायता से मापते हैं। इसलिए अब देखिए यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, अगर 100 मीटर जो है वो किसके बराबर है, देखिए 100 सेंटीमीटर, सॉरी 100 सेंटीमीटर एक मीटर के बराबर है, तो एक सेंटीमीटर किसके बराबर होगा, एक सेंटीमीटर होगा एक बटा सौ के। ठीक है, एक सेंटीमीटर किसके बराबर हो गया, एक बटा सौ मीटर के, यानी एक शतांश मीटर के। तो एक शतांश मीटर हम कैसे लिख सकते हैं, तो देखिए अब यहाँ पर एक बटा सौ है ना, तो हम क्या करते हैं, नीचे दो जीरो हैं तो हम क्या करेंगे, हम एक को तो यूं का यूं लिखेंगे और इसके आगे एक जीरो लगाएंगे और फिर हम लगा देंगे दशमलव। ठीक है, जिस तरह हमने नीचे जब दस था तो ऊपर हमने एक से पहले क्या लगा दी थी, दशमलव लगा दी थी, और इसको हमने किस में बदल दिया था, मीटर में। अब यहाँ शतांश में हम क्या करेंगे, नीचे दो जीरो हैं तो हम ऊपर भी जो है दो इस तरह से छोड़ते हुए और यहाँ पर क्या लगा देंगे, दशमलव का प्रयोग हम कर देंगे। अब देखिए संजय के कमरे की लंबाई, ठीक है, तो अब संजय के कमरे की लंबाई दी गई है सात मीटर पच्चीस सेंटीमीटर। तो बेटा जिस तरह एक सेंटीमीटर एक बटा सौ के बराबर होता है, इसी तरह पच्चीस किसके बराबर हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा पच्चीस बटा सौ के बराबर। तो यहाँ पर सात तो मीटर में है ही, इसको तो हमें बदलने की जरूरत ही नहीं है ना, तो सात हमने यूं का यूं लिख दिया और पच्चीस को हमने लिख दिया पच्चीस बटा सौ। अब हम क्या करेंगे, पच्चीस लिखा हमने, नीचे दो जीरो हैं तो हमने दो ऐसे छोड़ते हुए और यहाँ पे क्या कर दिया, हमने यहाँ पे दशमलव लगा दी। ठीक है, अब इस दशमलव का मतलब क्या है कि ये जो है ये सौ का पच्चीसवां भाग है, ठीक है ना। पच्चीस बटा सौ का मतलब क्या है कि सौ टोटल भाग हैं और उसका पच्चीसवां भाग जो है ये है पच्चीस बटा सौ। और ये बेटा हमने जब दशांश पढ़ा था तो बहुत अच्छे से हमने ये बात समझी थी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सात मीटर और एक मीटर, एक मीटर में कितने सेंटीमीटर, सौ सेंटीमीटर, तो यानी एक मीटर का पच्चीस शतांश, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको लिखते हैं। तो ये क्या हो जाएगा बेटा, सात दशमलव दो पाँच मीटर। उसके बाद देखिए राकेश के कमरे की लंबाई, राकेश के कमरे की लंबाई है पाँच मीटर और पिछहत्तर सेंटीमीटर, तो पाँच तो यूं का यूं रहेगा, पिछहत्तर सेंटीमीटर है तो हम क्या लिख सकते हैं उसको, पिछहत्तर बटा सौ मीटर, ठीक है। तो इसको हमने लिख दिया। तो उसके बाद देखिए ये पाँच मीटर और एक मीटर का पिछहत्तर शतांश, तो पिछहत्तर को हम ऐसे ही लिखेंगे और नीचे दो जीरो है ना, तो दो छोड़ते हुए यहाँ पे हम इसमें क्या लगा देंगे, दशमलव लगा देंगे। तो ये कितना हो गया, ये हो गया आठ दशमलव सात पाँच मीटर, ठीक है, आठ दशमलव सात पाँच मीटर। अब देखिए नेक्स्ट दिया गया है तेरह दशमलव सात छः क्या है, तो बेटा आपको बताना है तेरह दशमलव सात छः क्या है। तो हमने लास्ट वर्कशीट में भी पढ़ा था कि जो आगे है ये क्या है, ये तो एक पूर्ण संख्या है, लेकिन जो ये पीछे दिया गया है ये पूर्ण संख्या नहीं है, ये पूर्ण संख्या का एक भाग है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको क्या पढ़ते हैं, इकाई, इसको पढ़ेंगे दहाई, और जो सात है ये क्या है, दशांश। हमने पढ़ा था ना ये सात क्या है, इसकी स्थिति है जो है दशांश। अब छह की स्थिति क्या होगी, छह की स्थिति होगी शतांश। इकाई, ये ये स्थिति है इकाई, ये स्थिति है दहाई, ये स्थिति है दशांश, ये स्थिति है शतांश। तो यहाँ पर अब हमने इसको कैसे लिखा, तो यहाँ पर दहाई, इकाई, दशांश, शतांश दिए गए हैं। तो इकाई में हमारे पास क्या था, तेरह दशमलव सात छः, तो यहाँ पे तीन जो है इकाई, एक जो है दहाई, सात जो है दशांश और छः क्या है, छः है शतांश, ठीक है। अब आओ करें, अब यहाँ पे कुछ प्रश्न दिए गए हैं जो आपको करने हैं और बहुत आसान है आपके लिए। निम्नलिखित में से प्रत्येक को दशमलव के रूप में लिखें। तो बेटा दशमलव के रूप में लिखना है तो कैसे लिखेंगे, मैंने आपको बताया नीचे दो जीरो हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिखेंगे सात, उसके बाद आप इसके सामने एक जीरो लगा देंगे और यहाँ पे आप दशमलव लगा देंगे, ठीक है। तो ये हो गया, इसके सामने आप जीरो लगा दीजिए तो ये हो गया जीरो दशमलव जीरो सात, ठीक है, जीरो दशमलव जीरो सात। अब उसके बाद देखिए पच्चीस इंटू एंड ये दिया गया है आपको पच्चीस सही तेईस बटा सौ, तो पच्चीस तो बेटा पूर्ण संख्या है, तेईस बटा सौ, तो यहाँ पर तेईस बटा सौ को हमें बदलना है तो हम क्या करेंगे, हमने तेईस लिखा, और ये देखिए नीचे दो जीरो है ना, तो एक और दो, ये हमने इस तरह से छोड़ दिया। ये देखिए यहाँ पे दशमलव लगेगा, ये दशांश है, ये शतांश है, ये भी बेटा ये जीरो इसमें क्या है, ये जीरो दशांश है और ये सात जो है शतांश है, तभी तो दो जो है हमें मिलेंगे, नीचे सौ है ना, तो हम इस तरह से करते हैं, आगे आप जीरो लगा दीजिए, ठीक है। तो ये तो केवल तेईस बटा सौ बदला गया। तो अब हम इसको पूरा कैसे लिख सकते हैं, हम लिखेंगे पच्चीस दशमलव पच्चीस दशमलव दो तीन ऐसे लिखेंगे। इसको हमने क्या लिखा था, जीरो दशमलव जीरो सात, इसको हम लिखेंगे सात दशमलव, अब बेटा वही तीन बटा सौ है तो हम पहले जीरो और फिर तीन, जीरो दशांश और ये तीन शतांश, ठीक है ना। तो इस तरह से हम जो है ऐसे भी लिखेंगे तो ये हो गया सेवन सात दशमलव जीरो तीन। अब हम करेंगे प्रश्न दो, निम्नलिखित दशमलव को तालिका में लिखिए। तो देखिए ए दिया गया है बारह दशमलव छः सात, तो बेटा एक यहाँ पे आप देखेंगे ना दशमलव से इधर जो है क्या है, देखिए बारह दशमलव छः सात, दशमलव के इधर दो क्या है, इकाई का स्थान, तो इकाई में आप लिखेंगे दो, ठीक है। दहाई है एक, उसके बाद दशांश जो है वो क्या है, छः है, और शतांश क्या है, सात है। ऐसे आपको लिखना है। तो यह हो गया आपका ए, ए भाग हो गया। तो बेटा हम इसको जो है ऐसे करते चले जाएंगे। दूसरा दिया गया है पच्चीस दशमलव दो पाँच, तो पच्चीस में बेटा दशमलव से इधर शुरू कीजिए, पाँच इकाई का स्थान है, दो दहाई का स्थान है, दशमलव के बाद दो दशांश है और उसके बाद पाँच जो है वो शतांश है। ये हो गया आपका बी, ठीक है। अब हम करेंगे यहाँ पर तीसरा सी भाग जो है उसको हम करेंगे। तो सी भाग में आपको यहाँ पर दिया गया है एक सौ ग्यारह दशमलव तीन चार। तो बेटा यहाँ पर आपको दिया नहीं गया है, लेकिन ये देखिए अब यहाँ पे पूर्ण संख्या एक सौ ग्यारह है, तो इसमें इकाई एक हो गया, दहाई भी एक हो गया, और जो तीसरा एक है ना बेटा वो सैकड़े का है, ठीक है। तो आप ये सी हो गया, तो तीसरा जो है आप इसमें लिख देंगे ऊपर सैकड़ा, क्या लिख देंगे आप, सैकड़ा, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा एक। इस तरह फिर तीन जो है वो किसका है, दशांश है, और चार जो है वो शतांश है। तो बेटा इस तरह से आप इसको लिखेंगे। तो देखिए एक बार मैं फिर से आपको बता देती हूँ, आप जो है ए में यहाँ पे आप जो है सैकड़ा भी लिख लीजिए, क्योंकि आपको यहाँ पे दिया गया है सैकड़ा। अब इसमें एक ये ए भाग है हमारा एक दो छः और सात, उसके बाद देखिए दो पाँच, फिर दो और पाँच हमारा शतांश है। अब तीसरे में एक हमारा सैकड़ा, एक हमारा दहाई, एक हमारा इकाई, तीन हमारा यहाँ पे दशांश है और चार हमारा यहाँ पे शतांश है। तो ये हो जाएगा आपका ये है ए भाग, ये है बी और ये है सी का आंसर। ठीक है, तो इस तरह से आप इसको लिख लेंगे। सो ये थी बच्चों आपकी आज की मैथ्स की वर्कशीट। आई होप बेटा आपको ये वर्कशीट क्लियर है। कोई भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लीजिए, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए और ऑर्गेनाइज्ड नॉलेज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। And thanks for watching, have a nice day.